Hey there, welcome back to our channel N A classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है chocolate day. Chocolate day इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि chocolate day क्यों मनाया जाता है, chocolate day की हिस्ट्री क्या है और chocolate day कब मनाया जाता है। सो वैलेंटाइन वीक के थर्ड डे में chocolate day मनाया जाता है। वैलेंटाइन वीक के थर्ड डे यानी कि नाइन फेब को chocolate day मनाया जाता है। उससे पहले आता है रोज़ डे और नेक्स्ट आता है प्रपोज डे और थर्ड नाइन फेब को मनाया जाता है chocolate day. Chocolate day से पहले आ, ये दो दिन आते हैं और वैलेंटाइन वीक के वैलेंटाइंस डे जो कि चौदह फरवरी को मनाया जाता है। तो chocolate day का वैसे कोई ख़ास दिन नहीं मनाया जाता, ख़ास दिन उसके लिए नहीं सेलिब्रेट किया जाता, लेकिन नाइन फेब को chocolate day एक ख़ास तरीके से मनाया जाता है। वैसे इंसान कभी भी चॉकलेट ख़रीदते हैं, खाते हैं और किसी को भी देते हैं, लेकिन चौदह फरवरी को इंसान ख़ासकर चॉकलेट अपने उस इंसान के लिए ख़रीदते हैं जिनसे वो मोहब्बत करते हैं, जिनसे वो प्यार करते हैं, तो उनको देने के लिए वो चॉकलेट ख़रीदते हैं। ये कोई भी उम्र के इंसान भी ख़रीदते हैं, जैसे कि एक लड़का लड़की, यूथ हो या फिर स्कूल के छोटे बच्चे हो, बूढ़े, जवान, छोटे बच्चे सब इस दिन में चॉकलेट ख़रीदते हैं और उस इंसान को देते हैं जिससे वो मोहब्बत करते हैं या फिर उनके लाइफ में जो एक ख़ास इंसान होता है उनको वो आज के दिन में नाइन फेब को चॉकलेट देते हैं। इसलिए इस दिन में chocolate day मनाया जाता है। वैसे chocolate day का कोई ख़ास दिन या फिर ख़ास इतिहास नहीं है, लेकिन ये है कि ये वेस्टर्न कंट्री की ट्रेडिशन, वेस्टर्न कंट्री की कल्चर और स्टाइल है। सबसे पहले अमेरिका और फ्रांस में चॉकलेट बनाया जाता था और वहाँ से धीरे धीरे फ्रांस और इटली में भी चॉकलेट बनाए जाने लगे, लेकिन चॉकलेट सबसे ज़्यादा फेमस फ्रांस से ही हुआ। वहाँ के लोगों का कहना है कि चॉकलेट में जो पदार्थ मतलब कि जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए जाते हैं वो सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, जैसे कि कोका, ये सब जो पाउडर्स होते हैं और उनमें कई सारे जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए जाते हैं वो सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं और सेहत में ख़राबी आने से वो रोक के रखते हैं। सो इसलिए चॉकलेट बनाना वहाँ से और भी देशों में शुरू हुआ। इसके बाद चॉकलेट को धीरे धीरे हर जगह पसंद करने लगे, तो इंडिया में भी chocolate day मनाया जाता है और इंडिया में भी chocolate day मनाने जाने लगा उसी की तरह से वेस्टर्न कल्चर की तरफ से। सो वेस्टर्न कल्चर की तरफ से वो chocolate day chocolate day के लिए मनाते हैं, लेकिन इंडिया में chocolate day कई और तरीके, कई और रीज़न्स के भी लिए मनाए जाते हैं। जैसे कि chocolate day में चॉकलेट देने से रिश्तों की कड़वाहट, रिश्तों की जो बिटरनेस है वो ख़त्म हो जाती है और chocolate day में चॉकलेट देने से, उस इंसान को देने से वो जिससे पसंद करते हैं उसको देने से ये माना जाता है कि रिश्ते में प्यार, मोहब्बत और मिठास आती है। चॉकलेट की तरह ही मिठास रिश्ते में भी आने लग जाए, इसलिए chocolate day मनाया जाता है। और ये chocolate day में चॉकलेट हम उन सबको दे सकते हैं, जैसे कि प्रेमी प्रेमिका को, स्टूडेंट अपने टीचर्स को, भाई बहन को और अपने मम्मी पापा को या फिर बेस्ट फ्रेंड को फ्रेंड को किसी को भी दें, जिनसे उनकी जो रिश्ते की कड़वाहट है वो दूर हो और रिश्ते में और भी प्योरनेस और भी हैप्पीनेस उनके अंदर आए। इसलिए यही कारण है कि chocolate day में चॉकलेट एक दूसरे को शेयर करते हैं ताकि इसी तरह खुशियाँ और मिठास उनके रिश्ते में, उनके रिलेशनशिप में कंटिन्यू रहे।
सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो का टॉपिक समझ में आ गया होगा और ऐसे वीडियोस, ऐसे ही टॉपिक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.